हेलो दोस्तों, आप सभी को jharkhand NoteBook चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज के सेशन में हम लोग एक शिक्षक नियुक्ति के मामला को लेकर बात करेंगे और डिटेल्स में सारी चीज़ों को समझेंगे। तो ये जो मामला है, ये 2016 में जो शिक्षक नियोजन नीति बनी थी और उसके आधार पर जो शिक्षक नियुक्ति हुई थी उसको लेकर के ये मामला है। बहुत सारे साथियों को इसके बारे में पता होगा, बहुत सारे साथियों को इसके बारे में नहीं पता होगा। तो जिसको भी इसके बारे में डिटेल्स में जानकारी नहीं है वो इस वीडियो के थ्रू उसको क्लियर हो जाएगा कि Soni Kumari versus state of Jharkhand, फिर वो सुप्रीम कोर्ट तक मामला कैसे पहुंचा, सारा चीज़ डिटेल्स में इसमें डिस्कस किया जाएगा और अभी इसकी हाल क्या है। तो कल जो इसका निर्देश आया सुप्रीम कोर्ट की ओर से, इसमें बताया गया कि जो शिक्षक नियुक्ति में यथास्थिति बनाए रखने का सुप्रीम कोर्ट ने इसका निर्देश दिया, यानी कि जो भी स्थिति है उसी को बनाए रखने का। तो ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसको समझते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले समझते हैं कि 2016 में एक नियोजन नीति बनी थी। जैसे अभी बहुत सारी नियोजन नीति झारखंड बनने के बाद बार बार नियोजन नीति चेंज हुई है। तो 2016 में जो नियोजन नीति बनी थी उसके अकॉर्डिंग क्या था कि सरकार उस टाइम का जो तत्कालीन सरकार थी वो क्या कहती थी, थर्ड ग्रेड और फोर्थ ग्रेड के पद में नियुक्ति के लिए जो झारखंड के टोटल 24 जिले थे, 24 जिले को दो भाग में डिवाइड कर दिए थे, एक थर्टीन और, और एक इलेवन। जो थर्टीन डिस्ट्रिक्ट था, थर्टीन जिला था, वो कौन सा जिला था, अनुसूचित जिला के कैडर में रखा गया था और इलेवेंथ को गैर अनुसूचित कैटेगरी में रखा गया था। और ये जो थर्टीन अनुसूचित जिला था उनमें क्या प्रावधान था कि उसमें उन्हीं मतलब उसी ज़िले के स्थानीय लोग ही वहाँ में नौकरी पाने के लिए बाध्य होगा या एलिजिबल होगा, और जो बाकी जिला है उनमें क्या करते वो अप्लाई नहीं कर सकते थे। तो इसको लेकर के Soni Kumari versus state of Jharkhand, ये आपको पता होगा, Soni Kumari versus state of Jharkhand case हुआ था, जिसमें जो है नियोजन नीति को रद्द कर दिया गया था। तो हाईकोर्ट क्या क्या था, वो जो नियोजन नीति बना था तेरह अनुसूचित जिला और ग्यारह ग्यारह गैर अनुसूचित जिला, उसमें हाईकोर्ट क्या किया था, उस नियोजन नीति को रद्द कर दिया था। किस कारण, उसमें क्या बताया गया था कि नियोजन नीति के खिलाफ सोनी कुमारी ने झारखंड हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी और उस याचिका पर सुनवाई करते हुए तीन जज के एक पैनल बैठा था, जिसमें बताया गया था कि ये नीति जो है संविधान के प्रावधान के खिलाफ है। और क्या कहा गया था कि इस नीति से कुछ जिले के सभी पद खास लोगों के लिए आरक्षित हो रहे हैं, जबकि शत प्रतिशत कोई भी चीज़ में आप हंड्रेड परसेंट रिजर्वेशन नहीं दे सकते, जो कि संविधान का उल्लंघन है। तो वो जो खंडपीठ थे वे क्या कहते थे, थर्टीन अनुसूचित जिलों में शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया को रद्द करते हुए फिर से प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया था। साथ ही क्या बोले थे कि जो इलेवेंथ गैर अनुसूचित जिला है उसमें नियुक्ति प्रक्रिया को बरकरार रखा था। तो इसी फैसला के खिलाफ जो है सुप्रीम कोर्ट में क्या गया था, एसएलपी दायर किया गया था। तो जब हाईकोर्ट से मामला सुप्रीम कोर्ट में चला गया तो सुप्रीम कोर्ट क्या क्या देखे यहाँ पर, तो सुप्रीम कोर्ट क्या बोला यहाँ पर कि सुप्रीम कोर्ट ने शिक्षकों की नियुक्ति के मामले में यथास्थिति बनाए रखने का निर्देश देते हुए सरकार को नोटिस जारी किया। सरकार को क्या किया, नोटिस जारी किया कौन, सुप्रीम कोर्ट। अब सोमवार को क्या हुआ कि सोनी कुमारी की अवमानना याचिका पर सुनवाई करते हुए शीर्ष अदालत ने ही निर्देश दिया। अब सोमवार को जस्टिस एम आर शाह और जस्टिस हिमा कोहली के खंडपीठ ने सरकार को 28 नवंबर तक जवाब दाखिल करने का निर्देश दिया। यानी सरकार के पास अब 28 नवंबर तक समय है, वो जवाब दाखिल करेंगे सुप्रीम कोर्ट का जो क्वेश्चन है उसके ऊपर। अब सोनी कुमारी ने जो अवमानना याचिका में कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने 2 अगस्त को झारखंड सरकार की वर्ष 2016 में बनी नियोजन नीति को असंवैधानिक करार दिया था। सुप्रीम कोर्ट क्या कहता था, 2 अगस्त को जो नियोजन नीति बनी थी उसको असंवैधानिक करार दिया था, लेकिन इस नीति से अनुसूचित जिलों में नियुक्ति शिक्षकों को नियुक्ति को बरकरार रखा था। बट जितने भी अनुसूचित जिले थे, जो थर्टीन अनुसूचित जिले थे, उसमें जो शिक्षक नियुक्त हो गए थे उसका नियुक्ति को क्या किया था, बरकरार रखा था, यानी कि वो अभी भी पोस्टेड है, अभी भी जॉब कर रहे हैं, अभी भी उसको सैलरी मिल रहा है। इस पर क्या हवाला दिया गया था, इस पर अदालत क्या कहती है, इस पर अदालत का कहना था कि जो थर्टीन अनुसूचित जिला है उसमें क्या है कि नियुक्त किए गए शिक्षकों को हटाने के आदेश से वहाँ के छात्रों को नुकसान होगा। तो इस प्रकार से जनहित को देखते हुए इस, इस नियुक्ति को बरकरार रखा था और अदालत ने राज्य सरकार को शेष पदों पर नियुक्ति के लिए एक सीएमएल यानी कॉमन मेरिट लिस्ट बनाने का निर्देश दिया था और मेरिट लिस्ट में वैसे उम्मीदवारों को शामिल कर बनाने को कहा गया था। झारखंड हाईकोर्ट की ओर से जारी पब्लिक नोटिस के बाद अदालत में प्रतिवादी बने थे। अब मामला को यहाँ समझिए कि सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को एक राज्य स्तरीय, सुप्रीम कोर्ट क्या बोला था, एक राज्य स्तरीय संयुक्त मेरिट लिस्ट जारी करने का निर्देश दिया था। इसमें अनुसूचित और गैर अनुसूचित दोनों उम्मीदवारों को शामिल किए जाने का निर्देश अदालत ने दिया था। बट जो बाकी जो जिले थे जिनमें पहले से रिक्रूटमेंट हो चुकी थी उसमें क्या हुआ कि जारी रखा था और आज भी वो लोग जॉब कर रहे हैं। तो अभी तक कोई खास इसमें कंक्लूजन निकल नहीं पाया है। अब 2 अगस्त 2022 को क्या हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट ने नियोजन नीति को अवैध बताया था और शिक्षकों की सेवा को भी बरकरार रखे थे। तो यहाँ दो चीज़ है, एक तो आप नियुक्ति को अवैध भी बता रहे हैं और दूसरा शिक्षकों की सेवा को भी बरकरार रखे थे। तो ये सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन था, इसमें कोई कुछ नहीं कह सकते हैं। आगे देखते हैं कि आगे और भी सुनवाई होगा तो उसमें क्या फाइनल डिसीजन निकल के आता है। तो तब तक के लिए इतना ही। चैनल में नए हैं तो चैनल से जुड़ जाए। झारखंड से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ के लिए related to education and requirement you can subscribe to this channel. Thank you.